सो गाइस, आज के इस वीडियो में आप लोगों को Post office के बेस्ट सेविंग स्कीम के बारे में बताने वाला हूं। और इस स्कीम की खास बात यह है कि अगर आप इस स्कीम के तहत पा-, अगर पाँच सालों के लिए एफडी करते हैं और बीच में अगर आप लोगों को पैसे की ज़रूरत पड़ती है, कोई इमरजेंसी आती है, तो जब आप लोग अपने एफडी को तोड़ोगे तो आप लोगों से कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस या फिर पेनल्टी नहीं लिए जाएंगे। अब देखिए इसकी क्या खासियत है, इसके बारे में आप लोगों को डिटेल से बताऊंगा, लेकिन अगर कंपैरिजन करें अदर बैंकों से तो आप लोगों से हाई चार्जेस हाई पेनल्टी लिए जाते हैं अगर आप जो है कि अपने जो है एफडी को मैच्योर होने से पहले तोड़ते हैं तो। और इस एफडी में क्या-क्या रूल हैं और इस एफडी को कौन-कौन कर सकता है, एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया क्या है, साथ ही में देखेंगे इसके लेटेस्ट interest rate के बारे में भी और जानेंगे कि इसमें आखिर मैच्योर होने के बाद कितना आप लोगों को अमाउंट मिलता है। और टेन्योर की बात करेंगे कि कितने सालों तक के लिए आप एफडी कर सकते हैं, मिनिमम या फिर मैक्सिमम, नॉमिनेशन का क्या स्थिति है, एक एक चीज़ आप लोगों को डिटेल से बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आप लोगों को सही और सटीक जानकारी मिल सके। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं इसके हाईलाइट के बारे में। तो यहाँ पर हाईलाइट में आप देख सकते हैं टेन्योर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर पाँच साल के लिए होगा और यहाँ पर जो interest rate होगा यहाँ पर eight point two percent पर एनुअल होगा। कुछ मेरे भाई लोग ये बोल रहे हैं कि भाई nine point two percent, nine point five percent का interest rate कैसे मिलेगा। तो बेसिकली देखिए वो कई सारे ऑफर्स होते हैं, कई सारे जो है कि, अ, सिस्टम्स होते हैं जब मिलते हैं, नहीं तो हमेशा वो अवेलेबल नहीं रहता है। तो यहाँ पर interest rate जो है eight point two percent पर एनुअल का यहाँ पर मिलने वाला है। मिनिमम आप इस स्कीम के तहत एक हज़ार रुपया इन्वेस्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम जो है कि आप यहाँ पर देख सकते हैं तीस लाख रुपया तक यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। और टैक्स बेनिफिट आप यहाँ पर देख सकते हैं। साथ में इसमें प्री मेच्योर क्लोजर भी है, यानी कि आप जो अगर पाँच साल के लिए एफडी करते हैं तो तीन साल में भी इस एफडी को जो है कि क्लोज कर सकते हैं और इसे पाँच साल भी चला सकते हैं। और इसमें नॉमिनेशन की भी फैसिलिटी अवेलेबल है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर सिक्योरिटी की अगर मैं बात करूँ तो क्या इसमें जो है पैसा लगाना सिक्योर है? तो बिल्कुल हाँ सिक्योर है, क्योंकि देखिए ये गवर्नमेंट की गारंटेड fd फिक्स प्लान है, ठीक है। और इसमें गारंटेड प्लान होने की वजह से और गवर्नमेंट के अंडर में होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा आप लोगों का सिक्योर रहता है। और देखिए किसी भी बैंक में अगर आप जो है कि एफडी करते हैं तो आप लोगों का पाँच लाख रुपया देखिए हमेशा से सेबी के अंडर में रहता है, जिससे कि अगर बैंक भाग भी जाती है आपका पैसा लेकर के, फिर भी आप लोगों को पाँच लाख रुपया तक मिलेगा। अगर पाँच लाख से ज़्यादा का एफडी रहेगा तो देखिए भाई <laughs> थोड़ा सा दिक्कत होगा, ठीक। तो, तो देखिए सबसे पहले पेमेंट के बारे में बात कर लेते हैं कि जो हम लोग को interest rate जो मिलेगा, जो पेमेंट हमें मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा मेरे, अ, जो है कि अमाउंट पर, वो किस तरीके से मिलेगा। तो देखिए ये क्वार्टरली भी आप ले सकते हैं या फिर आप, अ, जो है कि ईयरली भी ले सकते हैं। क्वार्टरली यानी कि अगर आप तीन, तीन महीना में अगर आप इंटरेस्ट रेट, अ, इंटरेस्ट अपना लेना चाहते हैं, जो भी आप अमाउंट यहाँ पर इन्वेस्ट करेंगे तो उसका आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो है कि first month, first date of April, July, October and January, यानी कि एक जनवरी को मिल सके मिलेगा पैसा, एक अप्रैल को मिलेगा, एक जो है कि जुलाई को मिलेगा और एक अक्टू-, अक्टूबर को मिलेगा। इस तरीके से इसका, अ, जो है कि इंटरेस्ट आप लोगों को मिलता जाएगा।
अब देखिए दूसरे में बात कर लेते हैं प्री मेच्योर क्लोजर के बारे में। प्री मेच्योर का मतलब ये है कि अगर आप एक बार एफडी कर देते हैं तो देखिए कई सारी स्कीम होते हैं जिसमें आपका एफडी लॉक हो जाता है, लेकिन कुछ ऐसे भी एफडी हैं जिनमें अगर आप लोग जब पैसे की ज़रूरत पड़ी तब आप लोग अपनी एफडी को तोड़ सकते हैं। तो उसी तरीके से यह स्कीम है प्री मेच्योर क्लोजर है, यानी कि जब मन तब आप लोग इस एफडी को तोड़ सकते हैं। लेकिन देखिए जब आप लोग एफडी को तोड़ेंगे तो जो आप लोगों को इंटरेस्ट मिलेगा उस पर चार्जेस नहीं रहेंगे, बल्कि यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि अगर एक साल के अंदर में यानी एक साल से लेकर के दो साल के बीच में अगर आप एफडी को तोड़ते हैं तो आप लोगों से जो है कि कोई भी चार्जेस यहाँ पर नहीं लिए जाएंगे, ठीक है। और आप लोग का जो इंटरेस्ट होगा उसे भी आप लोगों को लौटा दिया जाएगा। लेकिन अगर वही एफडी अगर आप दो साल के बाद और तीन साल के अंदर में अगर आप उस एफडी को तोड़ते हैं तो आप लोगों से 1.5% का जो है चार्जेस लिया जाएगा, जो कि डिडक्ट हो जाएगा आपके प्रिंसिपल अमाउंट से ही। और अगर आप जो है कि चार साल के बाद अगर आप एफडी को तोड़ते हैं, यानी कि तीन से चार साल के बाद तोड़ते हैं एफडी को, ठीक है, तो आप लोगों से जो कि वन परसेंट का जो है कि जो चार्जेस होगा वो आपके प्रिंसिपल अमाउंट से डिडक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए है, लेकिन इससे पहले अगर आप तोड़ते हैं तो आप लोगों से कोई भी चार्जेस नहीं लिया जाएगा। और यहाँ पर जो खास बात है, यहाँ पर देखिए interest rate का जो चार्जेस तो लिया जा रहा है, ठीक है, लेकिन eight point zero percent zero two percent का जो इंटरेस्ट मिल रहा है ये काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है और अट्रैक्ट करता है लोगों को। और दूसरी चीज़ प्री मेच्योर क्लोजर का, क्योंकि कई सारे बैंक हैं जो कि सात परसेंट साढ़े सात परसेंट का interest rate आप लोग को देते हैं, लेकिन वो पाँच साल के लिए होल्ड कर लेते हैं अमाउंट को, यानी कि लॉक कर देते हैं एफडी को, जिससे अगर बीच में आपको पैसे की जरूरत पड़ा तो भी आप लोग उसे नहीं तोड़ सकते हो, ठीक है। इसलिए यह देखिए काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। अब देखिए बात करते हैं इसके एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया के बारे में, ठीक है। तो बेसिकली इसके लिए वो सारे एलिजिबल हैं, इस एफडी को वो सारे लोग कर सकते हैं जिनका एज जिनका एज देखिए सिक्सटी ईयर्स हो, यानी कि जो सारे जितने भी सारे पेंशनर हैं, जितने काफ़ी एज जो है साठ साल हो चुका है लगभग, ठीक है, वो सारे के सारे इसका जो है कि फ़ायदा उठा सकते हैं। बात बाकी आप देख सकते हैं लिखा हुआ है retire civilian employees above fifty five years and below sixty years, यानी कि जो अगर आप जो है कि रिटायर्ड एम्प्लॉय हैं तो आप पचपन साल के बाद इसका फ़ायदा उठा सकते हैं, ठीक है। अगर आप जो है कि डिफेंस एम्प्लॉय यानी कि अगर आप आर्मी वगैरह से रिटायर हुए हैं तो आप पचास साल के बाद इस इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर और ये भी देख लीजिए यहाँ पर नॉन रेजिडेंट इंडियन यानी कि N I N R I और साथ में अनडिवाइडेड हिंदू फैमिलीज़ के लिए ये ये जो है कि स्कीम अवेलेबल नहीं है, ठीक है, और वो लोग एलिजिबल नहीं है इस स्कीम के लिए, ठीक है। तो आप लोग यहाँ से एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया के बारे में I hope कि आप लोग समझ पा रहे होंगे। और यहाँ पर interest rate की अगर मैं बात करूँ तो देख सकते हैं the current interest rate rate जो है कि applicable to S C S S यानी कि सीनियर सिटीजन स्कीम जो है saving scheme is eight point two percent per annual, ठीक है। The interest rate is applicable ये एक जनवरी 2024 से लेकर के इकतीस मार्च 2024 तक जो है कि यह लागू रहेगा। अगर इसके बीच में आप लोग फ़ायदा उठाते हैं तो बहुत ही बेहतर रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को इसके बारे में डिटेल से पता चला होगा इस स्कीम के बारे में। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जो है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और हम लोग मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ।